इसके आपको धिक्राए होगा कि 140 के में चल चुका है और तीन पॉइंट्स कम हो चुका है अलो अससलाम अलेकुन नवस्ते सस्रीय काल यू बीडिफल पीपल तो क्या हल चाल है आप सभी के आज का व्लॉफड इंप्रोटन वहीं है और मैं बात टाइं से ईसके मैलेज पर नहीं बात किया है जो की बहुत ईंप् Anita का क्या कर लुकर देता जा Amiga until Pag spark in मैंने दिता था और अब ही क्या मैलेज देता तो मैंने सोचा क्योंना एक dedicated vlog बनाता हूं क्योंकि बहुत पहले मैंने एक बनाया था, तभी तो 38 था, 38 था, वो ब्लोग पर कापी अच्छे views भी आया है, तो उसके 38 km per liter आया हुआ था, तो और अब का मैं बता रहूं, मैं चेकर के नहीं बताने वालो, मैं मेरे experience बता रहा हू है, माइलेज देती है, मेरी बाइक मुझे 30 प्लस माइलेज देती है, तो जब ही मैं लांग राइट पर जाता हूं, अभी मैं क्या किया, मुंबई टो डैली, टो आगरा, आगरा, टो लखना हो, ये सब किया, तो वहां पर मुझे दे रहा था 30, 30 प्लस, और जैसे ही मैं मु करने लगता है, कि यहां जल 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 ली पेटल खतम हो, तो मुझे लो हो जाता है, उसका डिक्रीज होने लखता आपका माइलेज, क्योंकि आप यहां पर चलते हो, और किन्ने सारे ट्राइफिक रहते हैं, स्लो चलना, क्लैच लेना, गेर केंज करना बाता है, तो फ्रीली हो अब इसके आपको दिख रहा होगा कि 140 km चल चुका है, और तीन पॉइंट कम हो चुके हैं, तो आपको देखा ना कि डिस्पले में दिख रहा है कि 140 km चल चुका है, बाइक वो भी मुंबई City में, और वो मैने डिस्पले दिखाया, और उस पे आपको दिख रहा है 140 km मेरी ब का खतम हुआ होता है, तो इसी से में को पता चल जाता है कि मेरा जो माइलेज है वो डिक्रीज हो रहा है, तो मलब जब City में आ जाता हूँ, तो 25 हो जाता है, और जब भी मैं लॉंग टूर पे जाता हूँ, हाइवेस पे, तो मेरी KTM Duke 200 माइलेज बढ़ जाता है, 30 प्लस दे जाना चाहिए, तो इसलिए मेरा 220, 30, 40, ऐसे हो जाता है, तो मैं रिफ्रॉल कर लेता था, तो मैंने सोच है, एक dedicated vlog बना दू इस पे, क्योंकि यह बहुत important होता है, एक बाइकर के लिए जानना, कि उसकी बाइक कितनी माइलेज देती है, और लोगों में बहुत सारे queries होते है कि कितना उसकी बाइक दे रही है, और मेरा बाइक चल चुका है, 14,500 किलो मेटर, तो distance भी बताना बहुत जरूरी होता है, कि मेरी बाइक कितनी पुरानी, 7 मही ने होगा इस बाइक को लेके, तो बस यही था, मैंने बता दिया, तो further vlog continue करते है, तो अभी मैं जतिन से पूछन कि उसकी बाइक क्या उसको एवरेज देती है, क्योंकि इसकी है KTM RC200, और मेरी है Duke200, तो चरा City में क्या देता है बाइक तो अल्मोस्ट 20-25 देता है City में, 25 से मेरा है, और लॉंग जाता है तो, तो सूरफ जाता है, कि किना देता है, मेटर पे तो कुछ भलता ही दिखाता, 60- 65 दो है, वो थूढ़ी आप मेरी जैसा है, में बता हकए, पे, अबरेज ही लिखा रहेता, जोह देता है üzहाँ जाता है, में बता हो दो, जबाने मेरे से मेरे से मतनव range, समते को तो किईन्दा पुराना हो गया, 14 से में 2016 से में तो तीन साल पुरानी बाइक इसकी है, साथ याठ मैने पुरानी मेरी बाइक है, मैं लोग इसे मैंटेन करकर रखता हुआ है, इसके वज़े से हम लोग की बाइक फोड़ी बहुत अची पार्फूमल कर लेती है, तो जिस किसे के बास भी KTM Duke 200 या RC 200 होगा, तुम लोग कॉमें कर सकते हो, कि तुम्हारी बाइक कितनी माइलिज देती है, सिटी में और हाइवेज पे, लव लाउंग टूर में या फिर सिटी में जो भी तुम लोग के उपर छोड़ता हूँ और हम लोग ने बता दिया कि तेरी बाइक कि नी चलिए है टोटल, 46 लोग, बै दॉक्तर, किम कि और ज्यादा चलिए हो, तो तुम लोग भी बता सेते हो, क्योंकि तुम लोग के पास और ज्यादा एक्स्पेरियन्स होगा, बाइक करें है, तो यह था मेरे एक छोटा सा वीडियो माइलेज के उपर, तो आई होप कि आप लोग का जित्ता सारा डाउट्स ता माइलेज क मेरे लेके वो क्लियर हो गया हो, क्लियर हुआ? हाँ, अल्वर्स होगा, क्या? तो अपनी बाइक यहां पर खड़ी है, और दो या तीन मिलों में यहां पर लेके आने वाला हूँ, सर्विस के लिए, अभी नहीं डालेगा, क्यों मुझे भी दो काम फिनिश करना, तो जब फ तो इसी के साथ मैं इस व्लोग को एंड करता हूँ, अगर किया हो तो मेरे बाइक लाइक, शेयर, और इस वीडियो के नीचे कुछ कॉमेंट कर दो, तुम्हारी बाइक कितना मालिस देती है, उसा भी बता दो, ठीक है, और अगर आपको मेरा चैनल पसंद आ रहा हो, तभी स डिखना चाहते हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना हूँ, वह ना मत करना है, ठीक है, छेलो गाइस, बाइबाई, यून ए नेक्स व्लोग, बाई!